नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपका स्वागत करता हूं spectrum modern history की पार्ट 63 में। देखते हैं आज कौन-कौन से टॉपिक्स हम लोग डिस्कस करेंगे। Political associations before the Indian National Congress, आपको पता है Indian National Congress 1885 में बनी थी। इससे पहले कौन-कौन से पॉलिटिकल एसोसिएशंस बने, इनके ऊपर नजर मारना जरूरी है। रीजन वाइज इनको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले पॉलिटिकल एसोसिएशंस ऑफ बंगाल, फिर Political Associations in Bombay और फिर Political Associations in Madras. आगे बढ़ने से पहले I hope आपने एक किताब खरीद ली हो। वीडियो पे लाइक का बटन दबाना जरूर कभी मत भूलिए। सब्सक्राइब नहीं किया है बिल्कुल कर लीजिए। साथ साथ इस वीडियो की नोटिफिकेशंस के लिए और मेरे द्वारा डाली गई और वीडियो की नोटिफिकेशंस के लिए आप Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। अगर आप उस लिंक से फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, नहीं ज्वाइन कर पा रहे, तो टेलीग्राम में सर्च करिए Harshit Dwivedi वीडियोस, आपको ग्रुप मिल जाएगा। साथ साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके अपने जेन्युइन डाउट्स क्लैरिफाई कर सकते हैं। जितनी भी जेन्युइन क्वेरीज हैं, फालतू की क्वेरीज को मैं जवाब कभी नहीं देता हूं, इग्नोर करता हूं। उसके साथ साथ अगर आप मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं। पहला पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस, या फिर कहना चाहिए कि पहला मेजर पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन इंडिया का कौन था? Indian National Congress. तो क्या अब हम ये बोलें कि Indian National Congress से पहले जो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस बने वो मेजर नहीं थे? नहीं दोस्तों, वो भी मेजर थे, वो भी इंपॉर्टेंट थे। कहीं ना कहीं उनका बनना जरूरी था, क्योंकि जब उनके फ्लॉज बाहर निकल के आएंगे तब जरूरत होगी एक मेजर लेवल पे इंडियन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बनाने की। तो आप कह सकते हो ऑल इंडिया लेवल पे जिसने हर सेक्शन को परवेट किया, जिसने पहले के सारे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस की गलती को साइड हटा के काट छांट के एक रिप्रेजेंटेटिव सोसाइटी को बनाने की कोशिश की, वो था आपका Indian National Congress. उससे पहले जो पॉलिटिकल एसोसिएशंस बने उनके बारे में बात करेंगे। Indian National Congress से पहले जो पॉलिटिकल एसोसिएशंस बनेंगे, they were dominated by wealthy and aristocratic elements. अभी अगर वो वेल्दी और एरिस्टोक्रेटिक एलिमेंट्स से डोमिनेट होंगे तो कहीं ना कहीं वो poorer sections of the Indian society के बारे में नहीं सोचेंगे, अंग्रेजी राज का उस हद तक क्रिटिसाइज नहीं करेंगे जिस हद तक करना चाहिए। हालांकि शुरुआत में तो Indian National Congress ने भी एक लिमिट ज्यादा क्रिटिसाइज नहीं किया, बट Indian National Congress बहुत तेजी से इवॉल्व होगा। ठीक है, फिर जो पहले ऑर्गेनाइजेशंस बने Indian National Congress से पहले, उन्होंने क्या किया? वो पिटीशन की पॉलिटिक्स पे भरोसा रखते थे। हालांकि शुरुआती कांग्रेस भी यही करती थी। ब्रिटिश पार्लियामेंट को ये लोग पिटिशंस लिखते थे ताकि इंडिया में किए जा सके कुछ चीजें, जैसे कि इंडिया में एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स किए जा सकें, इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन में ज्यादा से ज्यादा इंडिविजुअल्स को एसोसिएट किया जा सके, एजुकेशन को फैलाया जा सके। तो इन सब चीजों को इन्होंने करने की कोशिश की। और आप देखोगे कि जो 19वीं शताब्दी थी, 19वीं शताब्दी के पहले हाफ में, यानी कि आप कह सकते हो 1800 से लेकर 1850 तक में जो भी आपके पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस बनेंगे वो उतना ज्यादा, मतलब वो आप कह सकते हो कि बिल्कुल ही टॉप लेवल के जो लोग हैं वो बनाएंगे। 1850 के बाद जो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस बनेंगे उसमें पढ़ी लिखी मिडिल क्लास भी होगी, यानी सिर्फ अमीर लोग नहीं, एजुकेटेड मिडिल क्लास, जैसे कि वकील, जर्नलिस्ट, डॉक्टर्स, टीचर्स। चूंकि ये लोग पढ़े लिखे हो गए थे, इनका पर्सपेक्टिव बहुत ब्रॉड हो गया था, एजेंडा इनका बड़ा हो गया था, तो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस कांग्रेस से पहले 19वीं शताब्दी की शुरुआत से ही दिखते हैं। बाद के पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस में, मतलब कि Indian National Congress से पहले जो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस उसमें भी जो लेटर पार्ट में 1850 से लेके 1885 तक के जो हैं उनमें आप देखोगे कि लॉयर्स, जर्नलिस्ट, डॉक्टर्स, टीचर्स ने सामने आके सोसाइटी की गलती को हटाने की कोशिश की। बट ये पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस में कमियां थी। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें एरिस्टोक्रेटिक एलिमेंट्स, ये जो लोग थे वो डोमिनेट करते थे। दूसरा, इनका कैरेक्टर रीजनल था, ये किसी एक पर्टिकुलर लोकल जगह की प्रॉब्लम्स को देखते थे, पैन इंडिया बातचीत नहीं करते थे, और कहीं ना कहीं ये organisations lower strata of the Indian society को अपनी तरफ नहीं खींच पाए थे। तो देखते हैं political organisations before Indian National Congress में सबसे पहले बात करेंगे Political Associations in Bengal. और Political Associations in Bengal में सबसे पहले निकल के आता बंग भाषा प्रकाशिका सभा, ये वाला ऑर्गेनाइजेशन बंग भाषा प्रकाशिका सभा को बनाया गया 1836 में, और किसने बनाया? एसोसिएट्स ऑफ राजा राम मोहन रॉय ने। तो बंग भाषा प्रकाशिका सभा को बनाया 1836 में by the associates of Raja Ram Mohan Roy. इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये ऑर्गेनाइजेशन। उसके बाद आते हैं जमींदारी एसोसिएशन। जमींदारी एसोसिएशन को एक और नाम से बोला जाता था जिसका नाम था लैंड होल्डर्स सोसाइटी। तो हो सकता है कि आपके सामने सवाल में लैंड होल्डर्स सोसाइटी हो, कंफ्यूज मत होइएगा, वो जमींदारी एसोसिएशन ही है। आप बाद में देखोगे कि यही land holder society Bengal British India society के साथ मिलकर ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन में कन्वर्ट हो जाएगा। इस पर थोड़ी देर में आते हैं। जो ये जमींदारी एसोसिएशन था जिसको आप बोलते हो लैंड होल्डर सोसाइटी, अभी इसका नाम ही लैंड होल्डर सोसाइटी है, तो ये किसके सेफगार्ड्स को देख रहा होगा, किसके इंटरेस्ट को देख रहा होगा? लैंड लॉर्ड्स के इंटरेस्ट को देख रहा होगा, जमींदारों के इंटरेस्ट को देख रहा होगा। अभी आप जमींदारों के इंटरेस्ट को देखोगे तो गरीबों की तो बात ही छोड़ दो, क्योंकि ये जमींदारी तो खून चूस रहे तो गरीबों का। तो जो लैंड होल्डर सोसाइटी थी इसका जो ऑब्जेक्टिव था वो बहुत लिमिटेड था। जो जमींदारी एसोसिएशन था इसका जो ऑब्जेक्टिव था वो बहुत लिमिटेड था। ये लोग ऑर्गेनाइज्ड पॉलिटिकल एक्टिविटी करते थे, कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन करते थे, ब्रिटिश पार्लियामेंट को चिट्ठी लिखते थे, हायर इंग्लिश ऑफिशियल्स को चिट्ठी लिखते थे ताकि अपना भला कर सकें, गरीबों का नहीं। गरीबों का तो बस ये नाम लेते थे, भला ये अपना ही करते थे।
फिर जो अगला ऑर्गेनाइजेशन हम लोग बात करेंगे वो है बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी। ये बंगाल जो ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी है ये कब बनेगी? ये बनेगी 1843 में, 1843 में। 1843 में जो बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी बनी थी, इसका काम क्या था कि भैया जो ब्रिटिश इंडिया में लोगों की हालत है वो दूसरों को पता चलनी चाहिए। ये जो ब्रिटिश इंडिया में लोगों की हालत है वो इंडिया के अलग अलग पार्ट्स में लोगों को पता चलना चाहिए, वो ब्रिटिश ऑफिशियल्स को पता चलना चाहिए, वो इंग्लैंड में जो लोग बैठे हैं उनको पता चलना चाहिए, और जो इंग्लैंड की पब्लिक है उनको ये पता चलना चाहिए कि देखिए आपका देश आके इंडिया में क्या कर रहा है। तो बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी 1843 बना। इसमें ब्रिटिश इंडिया में जो एक्चुअल हालत थी लोगों की, उसके बारे में दूसरों को अवगत कराने की कोशिश की गई। साथ साथ पीसफुल तरीके से, लॉफुल तरीके से अलग अलग जो सिटीजन्स थे, अलग अलग जो सेक्शंस थे हमारी सोसाइटी के, उसके वेलफेयर की हल्की फुल्की बात की गई। लेकिन कुछ भी कह लीजिए, बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी जो बिल्कुल ही लोअर तबका था उसके वेलफेयर के लिए ज्यादा कुछ नहीं कर पाई। क्योंकि ऑब्वियस ही बात है, बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की बात कर लीजिए, चाहे जमींदारी एसोसिएशन की बात कर लीजिए, इनमें एलीट मेंबर्स थे और एलीट मेंबर्स पहले अपने लिए सोचेंगे, भले ही वो नीचों का गरीब गरीबों का खून चूस के अपना पेट भर रहे थे, बट कहीं ना कहीं ये लोग भी अंग्रेजों से परेशान थे। तो पहले ही अपने राइट्स के लिए लड़ेंगे, बाद में देश के अलग अलग सेक्शंस के लिए लड़ेंगे, लेकिन कोई भी सेक्शन अभी नीचे के लेवल पे, जो ग्राउंड लेवल पे लोग हैं, उन तक नहीं पहुंच पाएगा। फिर भैया एंट्री होगी ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की, ये रहा। और ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन में बनेगी खिचड़ी। कैसे बनेगी? 1851 में क्या होगा कि लैंड होल्डर सोसाइटी जो कि है जमींदारी एसोसिएशन और 1843 में बना हुआ बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी, ये दोनों मिलकर बना देंगे ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन। और ये एक पिटीशन भेजेगा ब्रिटिश पार्लियामेंट में demanding inclusion of some of its suggestions in the renewed charter of the country. यानी अब जो ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन बना दो चीजों को मिला के, वो अब पिटीशन भेजना शुरू करेगा पार्लियामेंट में, और उन पिटीशंस में जो अगला चार्टर आने वाला था कंपनी का, उनके लिए कुछ डिमांड रखेगा। डिमांड्स क्या क्या है? पहली demand, establishment of a separate legislature of a popular character. दूसरी demand, separation of executive from judicial functions. तीसरी demand, reduction in salaries of higher officers. चौथी demand, abolition of salt duty, Akbari and stamp duties. अभी उस समय में ये डिमांड्स बहुत बड़ी थी। अकबरी टैक्स के उस समय पे बहुत मतलब हुआ करते थे। ये एक तरीके का रेवेन्यू टैक्स था जो कि इंटॉक्सिकेटर लिक्वर और ड्रग्स के ऊपर लगाया जाता था। कभी कभी इस टैक्स को इसलिए भी इस्तेमाल किया जाता था कि वो फार्मर्स जो अपने लैंड को टिल नहीं कर रहे हैं और जबरदस्ती खाली छोड़ रहे हैं, तो उनके ऊपर भी एक छोटा मोटा टैक्स लगा देते थे। सॉल्ट ड्यूटी आपको पता ही थी, नमक की ड्यूटी, स्टैम्प ड्यूटीज आपको मालूम ही है। तो इन सब चीजों की डिमांड की, और इन देखिए ये डिमांड बहुत प्रोग्रेसिव थी, तो ये तो बहुत ऑब्वियस था कि अंग्रेजी सरकार सारी डिमांड तो मानने वाली थी नहीं, बट अंग्रेजी सरकार ने बोला कि चलो कुछ हल्का फुल्का इनको लॉलीपॉप दे देते हैं, तो थोड़ा बहुत लॉलीपॉप अंग्रेजी सरकार देती थी। आप देखिए चार्टर एक्ट ऑफ 1853 आएगा और इस चार्टर एक्ट ऑफ 1853 में जो गवर्नर जनरल का काउंसिल था उसमें छह इंडियन मेंबर्स को जगह देने की बात कही गई। तो भाई कह सकते हो आप establishment of a separate legislature of a popular character की ये जो डिमांड है ये तो पूरी नहीं की, लेकिन कम से कम गवर्नर जनरल के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में छह लोगों को जगह ही दे दी, यही बहुत है। तो जो इंडियन सोसाइटी के एरिस्टोक्रेटिक एलिमेंट थे अब उनके बीच में पॉलिटिक्स शुरू हो जाएगी, अरे हम जाएंगे इन छह में, हम जाएंगे इन छह में, ठीक है। तो ये सब चीजें थी यहाँ पे। फिर अगला ऑर्गेनाइजेशन आता है East India Association. East India Association कहां बना? लंदन में बना। कब बना? 1866 में बनाया। किसने बनाया? The grand old man of India, बहुत ही रिस्पेक्टेड पर्सनालिटी थे हमारे दादा भाई नेहरू जी, इन्होंने बनाया। इन्होंने क्या बोला कि we will discuss the Indian question and influence public man in England to promote Indian welfare. क्या कहने का मतलब है इनका? नेहरू जी साहब ने बोला कि देखिए मैं लंदन में रह के इंग्लैंड के लोगों को यह बताऊंगा कि देखिए आपकी अंग्रेजी सरकार इंडियंस के साथ क्या कर रही है, इसको रोकिए भाई। तो इंग्लिश ओपिनियन को इंग्लैंड में रह के दादा भाई नेहरू जी ने बदलने की कोशिश की। अभी वहां की अंग्रेजी जनता भी अगर ये सोचे भी कि हाँ भाई इंडियन के साथ बुरा हो रहा, तो वो भी क्या करेगी, वहां पे भी पूरी तरीके से अभी अकाउंटेबल नहीं थी उनकी सरकार जनता की तरफ। कहीं ना कहीं जो एरिस्टोक्रेटिक एलिमेंट्स थे, जो पार्लियामेंट थी, उसकी ही चलती थी। फिर आप देखोगे ईस्ट इंडिया एसोसिएशन जो कि शुरुआत होगी लंदन में, उसकी कुछ ब्रांचेस इंडिया में भी खुलेंगी। अगले ऑर्गेनाइजेशन की बात कर लीजिए तो 1875 में शुरू हुआ क्या? The Indian league. किसने शुरू किया? शिशिर कुमार घोष ने। ऑब्जेक्ट क्या था? Stimulating the sense of nationalism amongst the people and encouraging political education. यानी लोगों को पॉलिटिकल एजुकेशन बताओ, लोगों को बताओ कि भाई पॉलिटिक्स क्या है, कैसे अंग्रेज हम पे राज कर रहे हैं। तो जब ये पॉलिटिक्स लोगों के सामने आएगी, अंग्रेजों का राज करने का तरीका लोगों के सामने आएगा, लोगों को समझ में आएगा कि ये अंग्रेज हमें लूट रहे हैं। और जब लोगों को समझ में आएगा अंग्रेज हमें लूट रहे हैं, तो लोग अंग्रेजों के खिलाफ एकजुट हो जाएंगे, तो नेशनलिज्म की भावना उठेगी, ठीक है। और नेक्स्ट ऑर्गेनाइजेशन बात करेंगे जो, वो है आपका इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता। आप कह सकते हो Indian National Congress से पहले अगर कोई इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन निकल के आया तो वो था इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता। इसको इंडियन नेशनल एसोसिएशन भी कहा जाता है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। Indian National Association and Indian Association for Calcutta ये एक ही चीज है, ठीक है ना। अब इससे पहले बना था इंडियन लीग। इंडियन लीग को आप कह सकते हो कि सक्सीड किसने किया? इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता ने, जिसको इंडियन नेशनल एसोसिएशन ही बोला गया। कब बना? 1876 ने बनाया। किसने बनाया? यंगर नेशनलिस्ट ऑफ बंगाल, जिसमें थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस। ये दो इंपॉर्टेंट नाम थे।
ये लोग जो ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन काम कर रहा था, आपको बताया था ना मैंने कि ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन दो ऑर्गेनाइजेशंस को जोड़ के बना था, लैंड होल्डर सोसाइटी और बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी। अभी ये भाई एरिस्टोक्रेटिक एलिमेंट से भरे हुए थे, जमींदारों से भरे हुए थे, तो ये तो उनकी फेवर की बात करेंगे, लोगों के लिए सोचेंगे नहीं। तो ये जो इंडियन नेशनल एसोसिएशन वाले थे ये चिढ़ गए, कहते यार क्या ये अपने लोग ही काम कर रहे हैं। तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस जी लोगों के लिए काम करना चाहते थे और उनको समझ में आया कि भाई ये जो आपका ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन है इसके बस की कुछ नहीं है, क्योंकि ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन कंजर्वेटिव और प्रो लैंडलॉर्ड है, और लैंडलॉर्ड तो वैसे किसानों का जमीन और इसका पीजेंट्स का खून चूसते हैं। तो कहीं ना एक ऐसे एसोसिएशन की जरूरत है जो लोगों के लिए बात करे। तो क्या बना? तब बना आपका Indian National Association. Indian National Congress से पहले अगर सबसे इंपॉर्टेंट कोई एसोसिएशन है तो वो है इंडियन नेशनल एसोसिएशन, ठीक है ना। इंडियन नेशनल एसोसिएशन का एम क्या था? Promote by every legitimate means the political, intellectual and material advancement of the people, यानी देश के लोगों का advancement, political advancement, intellectual advancement, मतलब उनको एजुकेशन देके उनके दिमाग में रिफॉर्म करो, उनके दकियानुसी ख्यालात को निकालो। मटेरियल एडवांसमेंट, तो ये जो गरीब भूखी नंगी जनता है इसको कपड़े दो भाई, इसको पैसे दो, ये एक अच्छी जिंदगी जी सके। इसके बारे में बात की किसने? इंडियन नेशनल एसोसिएशन ने। तो जो बेसिक एम था इंडियन नेशनल एसोसिएशन का वो मैंने बता दिया। क्या है कि भैया पॉलिटिकल क्वेश्चंस पूछो अंग्रेजी सरकार के, इसके लिए आप एक स्ट्रांग पॉलिटिकल ओपिनियन बनाओ। देश की जनता जब पॉलिटिकली यूनाइट होगी तब अंग्रेजों से जवाब मांगा जा सकता है, और इंडियन लोगों को एक कॉमन पॉलिटिकल प्रोग्राम में बांधो। अभी भी दोस्तों इस मूवमेंट में एक प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम ये थी कि देश की गरीब जनता, देश की भूखी नंगी जनता जिसके पास खाने के पास भी पैसे नहीं है, उनको ये आइडियाज समझ में नहीं आएंगे। ये आइडियाज तब समझ में आते हैं जब आपका पेट भरा हो, जब आपका पेट ही भूखा है आपको क्या ही समझ में आएगा। और उस समय तक मॉडर्न मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन भी उतने नहीं थे, इंटर रीजनल मोबिलिटी भी उतनी ज्यादा नहीं बढ़ी थी, ठीक है। अठारह सौ छप्पन के समय पे पहली रेलवेज आई थी, तो अभी भी रेलवेज का इस्तेमाल उतने प्रोएक्टिव तरीके से नहीं हो रहा था, लेकिन अब आने वाले समय में चीजें बहुत तेजी से बदलेंगी। फिर इंडियन नेशनल एसोसिएशन ने एक और चीज बोली कि जो इंडियन सिविल सर्विसेज एग्जाम की जो एज लिमिट है, जो आपने इसको रिड्यूस कर दिया है, इसको फिर से बढ़ाइए। और इंडियन सिविल सर्विसेज के एग्जाम को आप जो इंग्लैंड में कराते हो उसके साथ साथ आप उसको इंडिया में भी कराइए। अभी इंग्लैंड जाने की औकात तो उस समय की इंडियंस की थी नहीं। आज की बात करो दोस्तों, आज ही कितने लोगों की औकात है इंग्लैंड जाने की। इंग्लैंड जाने अगर आपको घूमना है तो एटलीस्ट आप, अगर आपके फादर मदर आपके ट्रिप को फाइनेंस नहीं कर रहे हैं तो कम से कम आप दो तीन लाख रुपए महीने कमा रहे हो तो आप सोच पाओगे कि चलो इंग्लैंड घूम के आते हैं, इतना महंगा है, ठीक है ना। तो सोचो आज की डेट में ये हालत है जब टूरिज्म इतना प्रमोट हो चुका है, तो उस समय की सोसाइटी में इंग्लैंड जाना कितना मुश्किल हुआ करता होगा आप समझ ही लो।
ठीक है, तो उस समय पे अगर ब्रिटिश सिविल सर्विसेज में आपको आईएएस बनना है, उस समय पे आईएएस नहीं बोला जाता था, तो आपको इंग्लैंड जाके एग्जाम देना है। अभी इंग्लैंड जाके एग्जाम देना है तो यार कितने ही लोग जा पाएंगे। तो यहाँ पे इंडियन नेशनल एसोसिएशन ने बोला कि नहीं भाई, इंडिया में भी एग्जाम करवाइए, एज लिमिट को बढ़ाइए, ठीक है, इंडियनाइजेशन करिए एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट की, एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट पे इंडिया के भी लोगों को जगह दीजिए। ये जो आर्म्स एक्ट लेके आए हो आप अठारह सौ अठहत्तर में, इसको बंद करो, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लेके आया उसको बंद करो। तो इस तरीके की बातें करनी शुरू की गई। फिर ये जो इंडियन नेशनल एसोसिएशन था ये बंगाल की कई सारी सिटीज में फैला और कुछ हद तक ये बंगाल के बाहर भी निकला, और इसकी जो ज्वाइनिंग फीस थी इसको बहुत कम रखा गया ताकि एक बड़ा तबका इंडियन नेशनल एसोसिएशन को ज्वाइन कर सके। और आप देखोगे कि एक ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस होगी कलकत्ता में 28 से 30 दिसंबर अठारह सौ तिरासी को। यहां पे ये जो कॉन्फ्रेंस थी वो इंडियन नेशनल एसोसिएशन की कांग्रेस थी। 100 से ज्यादा डेलीगेट आए थे और देश के अलग अलग हिस्सों से आए थे। इसीलिए कहा जाता है कि Indian National Congress से पहले अगर कोई पैन इंडिया ऑर्गेनाइजेशन बना तो वो इंडियन नेशनल एसोसिएशन था। कहीं ना कहीं इंडियन नेशनल एसोसिएशन ने वो प्लेटफॉर्म बना दिया था कि एक Indian National Congress जैसे बड़े मैमथ ऑर्गेनाइजेशन की फाउंडेशन रखी जा सके। फाइनली Indian National Congress की पहली मीटिंग होगी अठारह सौ पचासी में, और अठारह सौ छियासी में Indian National Association Indian National Congress के साथ मिलके कांग्रेस को और स्ट्रांग बना देगा। तो ये तो थे पॉलिटिकल एसोसिएशन ऑफ बंगाल। जहां तक बॉम्बे की बात की जाए, यहाँ पे दो ही आपको ऑर्गेनाइजेशंस दे रखे हैं और इसीलिए क्योंकि दो ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले अगर बॉम्बे में ऑर्गेनाइजेशन की बात की जाए तो कौन सा बना, तो पूना सार्वजनिक सभा। ये बना अठारह सौ सड़सठ में। किसने बनाया? महादेव गोविंद राणादे जी ने। काम क्या था कि भैया गवर्नमेंट और पीपल के बीच में जो ग्रिप ब्रिज, जो गैप है, उसको एक ब्रिज के थ्रू पूरा किया जा सके। यानी जो लोगों की जरूरत है उस जरूरत को ब्रिटिश गवर्नमेंट तक पहुंचाया जा सके, ब्रिटिश गवर्नमेंट को बताया जा सके कि देखिए आपके राज में लोग कितने परेशान हैं, इनके लिए कुछ करिए। ब्रिटिश गवर्नमेंट वाले क्या करते थे, हाँ हाँ भाई हम करेंगे, हाँ हाँ भाई हम करेंगे, पर वो करते कुछ नहीं थे। ठीक है, तो पूर्व सार्वजनिक सभा को किसने बनाया? महादेव गोविंद राणा जी ने बनाया। महादेव गोविंद राणाडे नाम रखिएगा, नाम याद रखिएगा, अठारह सौ सड़सठ में बनाया। फिर अगला आता है बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, किसने बनाया? बदरुद्दीन तैयब जी, फिरोज शाह मेहता, केटी टलांग 1885 में। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन आपका यूपीएससी प्रीलिम्स में भी पूछा जा चुका है। जितने भी इंपॉर्टेंट मैं आपको पॉलिटिकल एसोसिएशंस बता रहा हूं सब बहुत जरूरी हैं, याद रखना, भूलना मत। मद्रास में बात की जाए पॉलिटिकल एसोसिएशंस की तो है मद्रास महाजन सभा, 1884 में बनाई गई है। किसने किसने बनाई? एम वीरा राघवाचारी ने, बी सुब्रमण्य अय्यर ने, पी आनंद चरलू ने। इसके बारे में मैंने इससे पहले स्पेक्ट्रम की वीडियो में डिस्कस किया था और वहां पे कुछ दो तीन ऑर्गेनाइजेशंस मैंने आपको बताई थी। तो अगर आपने उस वीडियो को ठीक से देखा होगा तो वेल एंड गुड। मैं अपनी वीडियो में कंसोलिडेटेड तरीके से आपकी तैयारी करा रहा हूं। मैं हर वीडियो में वही चीज बार बार रिवाइज करूंगा तो उसका कोई मतलब नहीं है। इसलिए आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भैया चीज को ठीक तरीके से पढ़िए।
फाइनली खत्म करने से पहले प्री कांग्रेस कैंपेन्स देख लेते हैं। जितने भी मैंने आपको अभी पॉलिटिकल एसोसिएशंस बनाए Indian National Congress के आने से पहले, इन सब एसोसिएशंस ने मिलके भी कुछ इंपॉर्टेंट काम किया है। क्या क्या काम किया है? तो इन्होंने बोला कि भैया कॉटन जो इंडिया में इंपोर्ट होता है उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी लगाई है, 1875 में इन लोगों ने पिटीशन किया। गवर्नमेंट सर्विसेज में इंडियंस को आप और रिप्रेजेंटेशन दीजिए, इसमें तो बहुत प्रोएक्टिवली इन्वॉल्व था इंडियन नेशनल एसोसिएशन, ये 1878 से 1879 में किया। लॉर्ड लिटन जो अफगानिस्तान के पीछे बिल्कुल पागल हो गए थे, इंडिया के लोगों को वहां जा जाके जंग में लड़ा रहे थे, इंडिया के लोग मर रहे थे, उसके अगेंस्ट उन्होंने पिटीशन किया कि बंद करो ये सब। आर्म्स एक्ट जो आया था 1878 का, जिसमें इंडियन से परमिशन छीन ली गई कि आप बंदूकें नहीं रख सकते थे, इसको हटाने की बात की गई। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कि भैया इंग्लिश के अलावा जिस जिस चीजों में न्यूज़पेपर पब्लिकेशंस छप रहे हैं उनको बंद करो, ठीक है। तो ये आ, ये वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के अगेंस्ट इन्होंने पिटीशन किया। फिर इन्होंने बोला for right to join volunteer corps. अब यहां पे ये जो छठा पॉइंट है वॉलंटियर कॉर्प्स, भाई ये क्या चीज है, ठीक है ना, ये शायद आपने नहीं सुना होगा, ये मैं आपको बता देता हूं। वॉलंटियर कॉर्प्स एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन था दोस्तों, देखिए इंग्लैंड जो था ना वो दुनिया भर में लड़ाइयां लड़ रहा था, ठीक है। जब क्रीमियन वॉर्स हुए, क्रीमियन वॉर्स कब हुए? अठारह से लेकर अठारह सौ छप्पन, तो उसमें इंग्लैंड की फोर्सेस इन्वॉल्व थी, और भी बहुत सी जंगें हुई थी, वहां पे भी इंग्लैंड की फोर्सेस इन्वॉल्व थी, तो हर जगह ही इंग्लैंड घुस जाता था, उस समय की सबसे बड़ी कॉलोनियल ताकत था। तो कहीं ना कहीं इनके जो सोल्जर्स थे वो दुनिया भर में अलग अलग जगहों पे डिप्लॉयड रहते थे। अभी दुनिया भर में आप अपने सोल्जर्स को डिप्लॉयड करोगे तो इंडियन में, इंडिया में सोल्जर्स की कमी हो जाएगी। तो फिर क्या बोला गया, तो इन्होंने कंसेप्ट निकाला वॉलंटियर कॉर्प्स का। इस वॉलंटियर कॉर्प्स में क्या किया गया, जो सिविलियंस थे इंडियन सोसाइटी के उनको बेसिक ट्रेनिंग देके इस वॉलंटियर कॉर्प्स में रिक्रूट किया गया और यह बोला गया कि भाई देखिए अगर जरूरत पड़ती है इंडिया में तो इस वॉलंटियर कॉर्प्स की सर्विसेज को लिया जाएगा। तो मान लीजिए अगर ब्रिटिश फोर्सेज या इंडियन फोर्सेज इंडिया में कम है और उस समय पे ब्रिटिशर्स को किसी फोर्स की जरूरत है तो बैकअप की तरह वॉलंटियर कॉर्प्स को ट्रेन करके रखा जाता था। अच्छा, इंडियंस भी इनको ज्वाइन कर लेते थे, अरे भैया पैसा मिलता था इनको इस चीज का, ठीक है। तो वॉलंटियर कॉर्प्स को ज्वाइन करने की परमिशन मिले लोगों को, इसके लिए भी इन्होंने बोला, क्योंकि उनको पता था कि इसको ज्वाइन करने से लोगों को पैसा मिलेगा तो लोगों की जेब में पैसा जाएगा, तो ये अच्छी बात है। तो वॉलंटियर कॉर्प्स को ज्वाइन करने के राइट को लेके भी पिटीशन किया, ये जो प्री कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशंस थे इन्होंने। फिर प्लांटेशन लेबर के अगेंस्ट पिटीशन निकाले, जो भर भर के मॉरिशियस और दूसरी जगह पे लेके जाते थे लेबर्स को, वहां पे जाके काम करवाते थे गधा मजदूरों की तरह, उसके अगेंस्ट पिटीशन किया। इनलैंड एमिग्रेशन एक्ट के अगेंस्ट पिटीशन किया।
आप बोलोगे ये क्या था, इनलैंड एमिग्रेशन एक्ट क्या था? ये एक्ट आया था 1859 में। इनलैंड एमिग्रेशन एक्ट के अंदर अगर किसी वर्कर को प्लांटेशन में काम में लगाया गया तो उसको क्या बोला जाएगा, प्लांटेशन वर्कर। अब अगर वो प्लांटेशन वर्कर अपने काम को छोड़ के जाना चाहे, टी गार्डन को छोड़ के जाना चाहे, तो उसको जाने की परमिशन नहीं थी इस एक्ट के तहत। तो इसके अगेंस्ट भी एक बहुत बड़ा मूवमेंट चला। हजारों की तादाद में प्लांटेशन वर्कर्स ने बोला भैया हमें नहीं काम करना, तुम अपना काम अपने पास रखो, हम अपने घर वापस जा रहे हैं। तो जब वो ऐसा बोलते थे तो अंग्रेजी डंडा मारते थे, बोलते थे इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट तुम नहीं जा सकते। तो भाई फिर इसके खिलाफ भी एक मूवमेंट हुआ। तो इन लोगों ने बोला कि नहीं भाई ये जो इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट आपने चला रखा और जबरदस्ती गजा मजूरों की तरह इतने बड़े क्राउड को आपने जो घुसेड़ रखा है वो गलत है, ये नहीं हो पाएगा, ठीक है। फिर support of Ilbert bill, Ilbert bill में कंट्रोवर्सी बहुत बड़ी हुई है, मैंने आपको बताया था। इल्बर्ट बिल के तहत इंडियन जजेस को ताकत दी गई कि वो यूरोपियन क्रिमिनल्स को भी ट्रायल कर सकते हैं। यूरोपियंस ने बवाल मचा दिया, अरे भाई हम तो सुपीरियर रेस हैं, या इंडियन जजेस हम पे कैसे राज करेंगे, नहीं हो सकता। तो इल्बर्ट बिल में चेंजेस किए और ऐसे चेंजेस किए कि चेंज का मतलब ही बंद हो गया। फिर भैया पॉलिटिकल एजुकेशन ओवरऑल इंडिया में, ठीक है ना, ब्रिटेन में कैंपेन कराना ताकि प्रो इंडिया पार्टी आ जाए जो इंडिया की तरफ थोड़ा सॉफ्ट सीना रखती हो। हालांकि कोई भी प्रो इंडिया पार्टी इंग्लैंड में थी नहीं, इंग्लैंड में सारी पार्टियां पैसा कमाने को बैठी थी और ईस्ट इंडिया कंपनी उनको पैसा दे रही थी, तो कोई मतलब नहीं था। ईस्ट इंडिया कंपनी तो अठारह सौ सत्तावन के बाद खत्म हो गई। जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी इंडिया में वो क्या कर रही थी, वो पैसा ही तो कमा रही थी। They were all here for money, political control तो था ही, साथ साथ चूस रहे थे। पैसा कमाने के लिए आए, पैसा कमाने के लिए उन्होंने पॉलिटिकल कंट्रोल किया, तो पॉलिटिकल कंट्रोल छोड़ेंगे? जो सबसे प्राइज्ड कॉलोनी थी इंडिया, तो प्राइज्ड कॉलोनी थी इंग्लैंड की, कभी छोड़ेंगे? वो तो मार मार के भगाया इंडियंस ने, नहीं तो जाते तो ही ना यहाँ से। फिर आगे इन्होंने बोला कि भैया ये जो इंडियन सिविल सर्विसेज है इसकी मैक्सिमम एज को जो आपने रिड्यूस किया है गलत किया है, इसको बढ़ाइए, ठीक है ना। फिर Indian association also took up this question and organised an all India agitation against it. मतलब ये जो इंडियन सिविल सर्विसेज की एज को आपने घटा दिया है, ये घटाना चलेगा नहीं, आप इसको बढ़ाइए। इसके लिए पूरे देश में एक इंडियन सिविल सर्विसेज एजिटेशन कराने की बात करी गई। हालांकि एजिटेशन बहुत लिमिटेड पॉकेट में हुआ था। तो यहाँ ये चैप्टर 10 खत्म होता है दोस्तों। अगले में हम लोग चैप्टर 11 शुरू करेंगे, जहां पे Indian National Congress की शुरुआत के बारे में हम लोग बात करेंगे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो दोस्तों। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कर लें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वर्ड ऑफ द माउथ से अपने दोस्तों को बताएं चैनल के बारे में। Thank you for watching, have a great day.